Hello and welcome to Giriraj Himachal. Giriraj Himachal channel पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम मार्च महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं वो सब डिस्कस करेंगे। यह वीडियो पांच पार्ट्स में होगी and this is part three of March month. इस वीडियो का PDF आप हमारे Telegram Group से भी download कर सकते हैं, जिसका कि link इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, सावड़ा कुड्डू जल विद्युत परियोजना की कुल क्षमता कितनी है? सावड़ा कुड्डू जल विद्युत परियोजना, यह परियोजना शिमला जिले में पब्बर नदी पर स्थित है और इस योजना की कुल क्षमता 111 मेगावाट बिजली उत्पादन की है। तो इस क्वेश्चन का सी आंसर राइट है। Question number two, Him Annapurna food van सेवा किस जिले में शुरू की गई? हिम अन्नपूर्णा फूड वैन सेवा हिमाचल प्रदेश के शिमला जिले में शुरू की गई। डेढ़ लाख रुपए की लागत वाली इस फूड वैन में राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत सामुदायिक निवेश फंड से महिलाओं को 50% राशि प्रदान की जाएगी, जबकि शेष 50% राशि विभाग द्वारा कारपोरेट सोशल फंड के अंतर्गत प्रदान की जाएगी। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रदेश सरकार 2021-22 में कितने आयुष वेलनेस सेंटर स्थापित करेगी? तो हिमाचल प्रदेश सरकार 2021-22 में कुल 143 आयुष वेलनेस सेंटर स्थापित करेगी। तो इस क्वेश्चन का बी आंसर राइट है। क्वेश्चन नंबर फोर, वर्ष 2021-22 में कितने शहरी स्थानीय निकायों को ओडीएफ प्लस प्लस के रूप में प्रमाणित करवाने और इन्हें star rating of garbage free city 2021 के तहत एक स्टार के रूप में प्रमाणित करवाने का लक्ष्य है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है पंद्रह। हिमाचल प्रदेश में कुल 61 शहरी स्थानीय निकाय हैं और इनमें से पंद्रह को open defecation free plus plus के रूप में प्रमाणित करवाने का लक्ष्य इस साल के लिए रखा गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव, केंद्र सरकार के जल जीवन मिशन के तहत प्रदेश के कितने घरों को घरेलू नल कनेक्शन उपलब्ध करवाया जाएगा? जल जीवन मिशन के तहत हिमाचल प्रदेश के कुल सत्रह लाख तीन हजार छह सौ छब्बीस घरों को घरेलू नल कनेक्शन उपलब्ध करवाया जाएगा और अब तक इसमें तेरह लाख घरों को घरेलू नल कनेक्शन प्रोवाइड कराया जा चुका है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में वर्ष 2020-21 के दौरान शत प्रतिशत घरों में नल कनेक्शन उपलब्ध करवा दिए गए हैं? तो वर्ष 2020-21 के दौरान हिमाचल प्रदेश के किन्नौर, लाहौल स्पीति और ऊना, इन तीन जिलों में शत प्रतिशत घरों में नल पर कनेक्शन उपलब्ध करवा दिए गए हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? बी, सी और डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त वर्ष 2021-22 में हिमाचल प्रदेश के किस जिले में शत प्रतिशत घरेलू नल कनेक्शन उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा गया है? तो वर्ष 2021-22 के लिए हिमाचल प्रदेश में सोलन, हमीरपुर और बिलासपुर इन तीन जिलों में शत प्रतिशत घरेलू नल कनेक्शन उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? B, C and D. Question number eight, पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत राज्य आपदा मोचन निधि के अंतर्गत भारत सरकार से 2021-22 में कितनी राशि प्राप्त होगी? 2021-22 में भारत सरकार से 409 करोड़ रुपए की राशि प्राप्त होगी। इसके तहत क्षमता निर्माण से आपदाओं का जोखिम कम किया जाएगा और प्रभावित लोगों को त्वरित राहत सुनिश्चित की जाएगी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? सी, 409 करोड़ रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में प्रायोगिक आधार पर सौर ऊर्जा आधारित पेयजल योजना का निर्माण 2021-22 में किया जाएगा? सौर ऊर्जा आधारित पेयजल योजना का निर्माण हिमाचल प्रदेश के पोंटा साहिब में किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी आंसर राइट है। इसके अतिरिक्त 10 ऐसी परियोजनाएं चिन्हित की जाएंगी जहां बिजली की अत्यधिक खपत हो तथा वहां पंपों को सौर ऊर्जा से चलाया जा सके। क्वेश्चन नंबर 10, लुहरी चरण 1 जल विद्युत परियोजना की क्षमता कितनी है? लुहरी चरण 1 की क्षमता है 210 मेगावाट। यह परियोजना शिमला और कुल्लू जिले में सतलुज नदी पर है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर प्लास्टिक पार्क का निर्माण किया जाएगा? हिमाचल प्रदेश के नालागढ़ में प्लास्टिक पार्क का निर्माण किया जाएगा 100 एकड़ भूमि पर। तो इस क्वेश्चन का डी आंसर राइट है। क्वेश्चन नंबर 12, राष्ट्रीय फैशन प्रौद्योगिकी संस्थान NIFT, national institute of fashion technology Himachal Pradesh में कहाँ स्थित है? हिमाचल प्रदेश में कांगड़ा में है भाई NIFT। कब स्थापित हुआ था? सन 2009 में। यह भी आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 13, ऊर्जा दृष्टि पत्र पावर विजन डॉक्यूमेंट में किस वर्ष तक 10,000 मेगावाट अतिरिक्त विद्युत क्षमता का दोहन रीन्यूएबल एनर्जी के रूप में प्रस्तावित किया जाएगा? तो वर्ष 2030 तक हिमाचल प्रदेश में 10,000 मेगावाट अतिरिक्त विद्युत क्षमता का दोहन रिन्यूएबल एनर्जी के रूप में किया जाएगा। तो इसके लिए कब तक लक्ष्य रखा गया? 2030 तक। क्वेश्चन नंबर 14, वित्त वर्ष 2021-22 में कितने पुराने बिजली मीटरों को नए इलेक्ट्रॉनिक मीटरों में बदला जाएगा? तो वर्ष 2021-22 में हिमाचल प्रदेश के सभी पुराने बिजली मीटरों को नए इलेक्ट्रॉनिक मीटरों में बदला जाएगा। अभी तक हिमाचल प्रदेश में इलेक्ट्रोमैकेनिकल मीटर यूज किए जा रहे थे, उन सभी इलेक्ट्रोमैकेनिकल मीटरों को इलेक्ट्रॉनिक मीटरों में बदला जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15, निम्न में से किस क्षेत्र में 1500 बीपीएल परिवारों के घरों में 250 वॉट क्षमता प्रति घर ऑफ ग्रिड सोलर पावर संयंत्र लगाए जाने प्रस्तावित हैं? तो हिमाचल प्रदेश के पांगी और लाहौल स्पीति में 1500 बीपीएल परिवारों के घरों में 250 वाट क्षमता के ऑफ ग्रिड सोलर पावर संयंत्र लगाए जाएंगे हर घर में। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16, बजट 2021-22 में हिमाचल प्रदेश में कितनी लंबाई की नई सड़कों का निर्माण होगा? इस वर्ष हिमाचल प्रदेश में 1000 किलोमीटर लंबी नई सड़कों का निर्माण किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17, हिमाचल प्रदेश में कितनी जगहों पर वाहनों की फिटनेस के लिए मोबाइल स्वचालित परीक्षण केंद्र स्थापित किए जाएंगे? तो हिमाचल प्रदेश में 6 जगहों पर वाहनों की फिटनेस के लिए मोबाइल स्वचालित प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 18, चालकों को गुणवत्तापूर्ण प्रशिक्षण प्रदान करने और ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने की प्रक्रिया में मानवीय हस्तक्षेप कम करने के लिए हिमाचल प्रदेश के किस जिले में आधुनिक सुविधा युक्त ड्राइविंग टेस्ट ट्रैक स्थापित किए जाएंगे? इस क्वेश्चन का सही आंसर है बिलासपुर, सोलन, मंडी और कांगड़ा। ये चारों ऑप्शन सही हैं। इन चारों जिलों में आधुनिक सुविधायुक्त ड्राइविंग टेस्ट ट्रैक स्थापित किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 19, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में ग्राम शिल्प मेलों का आयोजन किया जाएगा? ग्राम शिल्प मेले का आयोजन हिमाचल प्रदेश के चंबा, कांगड़ा, मंडी और शिमला, इन चारों जिलों में किया जाएगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? ए बी सी डी। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20, शगुन योजना के अंतर्गत अनुसूचित जाति, जनजाति तथा अन्य पिछड़ा वर्ग के बीपीएल परिवारों की बेटियों को विवाह के समय कितनी राशि का अनुदान दिया जाएगा? शगुन योजना के अंतर्गत इकतीस हजार रुपये का अनुदान दिया जाएगा बीपीएल परिवारों की बेटियों को विवाह के अवसर पर। क्वेश्चन नंबर 21, पचासवें पूर्ण राजत्व वर्ष के उपलक्ष्य पर राष्ट्रीय जनजातीय उत्सव अगस्त 2021 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? राष्ट्रीय जनजातीय उत्सव लाहौल घाटी में आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का डी आंसर राइट है। क्वेश्चन नंबर 22, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर शहीदों की याद में वॉर मेमोरियल का निर्माण वर्ष 2021-22 में आरंभ किया जाएगा? This is very important question और इस क्वेश्चन का सही आंसर है नूरपुर। ठीक है, नूरपुर जो कि प्रसिद्ध है अपने नूरपुर फोर्ट के लिए, और ये कहाँ स्थित है? यह स्थित है कांगड़ा जिले में। नूरपुर कहाँ स्थित है? कांगड़ा जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में प्री कोचिंग सैनिक एकेडमी स्थापित की जाएगी? हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में प्री कोचिंग सैनिक एकेडमी स्थापित की जाएगी। मंडी के किस जगह पर? मंडी में एक जगह है बरछवाड़, तो वहां पर प्री कोचिंग सैनिक एकेडमी स्थापित की जाएगी। क्वेश्चन नंबर 24, निर्भया फंड के तहत 2021-22 में कितने पुलिस थानों में सहायता डेस्क स्थापित किए जाएंगे? कितने पुलिस थानों में किए जाएंगे? 136, 136 पुलिस थानों में हेल्प डेस्क स्थापित किए जाएंगे ताकि शिकायत दर्ज करने के लिए पुलिस थाना जाने वाली महिला के लिए यह डेस्क संपर्क का फर्स्ट पॉइंट हो। क्वेश्चन नंबर 25, वर्ष 2021-22 के बजट में दिहाड़ीदारों को मिलने वाली न्यूनतम दिहाड़ी दो सौ पिचहत्तर रुपये से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? दो सौ पिचहत्तर से बढ़ाकर न्यूनतम दिहाड़ी कर दी गई है तीन सौ रुपये। तो इस क्वेश्चन का ए आंसर राइट है। क्वेश्चन नंबर 26, हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना के अंतर्गत कितने परिवारों को गैस रिफिल अगले वर्ष भी दिया जाएगा? तीन लाख परिवारों को गैस रिफिल अगले वर्ष भी दिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी आंसर राइट है। क्वेश्चन नंबर 27, बैंकिंग सेवाएं प्रदान करने के लिए कितनी महिलाओं को बैंक कोरस्पॉन्डेंट सखी के रूप में अधिकृत किया जाएगा? 250 महिलाओं को बैंक कोरस्पॉन्डेंट सखी के रूप में अधिकृत किया जाएगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? 250। पुलिस विभाग में आरक्षी एवं उप निरीक्षक के सीधी भर्ती के पदों में महिलाओं के लिए आरक्षण कितने प्रतिशत तक ले जाया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है 25% तक, और यह चरणबद्ध तरीके से ले जाया जाएगा। ठीक है, डायरेक्ट 25% नहीं किया जाएगा आरक्षण महिलाओं के लिए, चरणबद्ध तरीके से किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29, कक्षा 6 से 10वीं तक के सभी सरकारी स्कूलों के बच्चों की आंखों की जांच एवं निःशुल्क चश्मा प्रदान करने के लिए किस योजना का आरंभ किया गया है? मिशन दृष्टि। इस योजना के तहत कक्षा 6 से कक्षा 10वीं तक सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की आंखों की निःशुल्क जांच की जाएगी और उनको निःशुल्क चश्मा भी प्रोवाइड किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30, स्वर्ण जयंती आश्रय योजना के तहत किस वर्ष तक अनुसूचित जाति वर्ग के सभी पात्र आवेदकों को आवास प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया है? तो वर्ष 2022 तक अनुसूचित जाति वर्ग के सभी पात्र आवेदकों को स्वर्ण जयंती आश्रय योजना के तहत आवास प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया है। 2022 तक सभी को आवास प्रोवाइड करा दिए जाएंगे अनुसूचित जाति वर्ग के अगर पात्र हैं तो। क्वेश्चन नंबर 31, नवगठित नगर निगम सोलन, पालमपुर और मंडी को बजट में कितनी राशि का विशेष अनुदान देने की घोषणा की गई है? सोलन, पालमपुर और मंडी ये क्या है? नगर निगम है। अभी हाल ही रिसेंटली में इनको बनाया गया था नगर निगम। इनके बनने के साथ हिमाचल प्रदेश में कुल नगर निगमों की संख्या हो गई थी 5 और इनको बजट में 1 करोड़ रुपए का विशेष अनुदान देने की घोषणा की गई है। इसके अलावा 7 नई नगर जो पंचायतें हैं इनको बीस-बीस लाख रुपए प्रत्येक को विशेष अनुदान दिया जाएगा, ऐसी मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की है बजट में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 32, हिमाचल प्रदेश के कितने स्कूलों में मैथ लैब की स्थापना की जाएगी? हिमाचल प्रदेश के 100 स्कूलों में मैथ लैब की स्थापना की जाएगी ताकि बच्चों को मैथ में रुचि हो, इसलिए हिमाचल प्रदेश सरकार ने यह कदम उठाया है। क्वेश्चन नंबर 33, हिमाचल प्रदेश में सीमेंट कंपनियों ने कुल कितने डंप यार्ड स्थापित किए हैं? कुल 17 डंप यार्ड स्थापित किए हैं। कौन कौन सी कंपनी है? एसीसी है, अंबुजा है, अल्ट्राटेक। मुख्यतः ये तीन बड़ी कंपनियां हैं देश की, इन्होंने 17 डंप यार्ड हिमाचल प्रदेश में स्थापित किए हैं। क्वेश्चन नंबर 34, प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना कब शुरू की गई? वर्ष 2018 में प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना शुरू की गई। इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है कि किसानों को मोटिवेट किया जाए कि वे ऑर्गेनिक फसल वो उगाएं। ठीक है, तो इस वर्ष करीब 50,000 किसानों को इस योजना के अंतर्गत लाने का लक्ष्य रखा गया है। क्वेश्चन नंबर 35, धोला सिद्ध जल विद्युत परियोजना की कुल क्षमता कितनी है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। धोला सिद्ध जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनी है? ब्यास नदी पर बनी है। ठीक है, ये आप याद रखेंगे, ब्यास नदी पर बनी है। कहाँ बनी है? हमीरपुर में। कहाँ बनी है? हमीरपुर में। ठीक है, यह परियोजना सुजानपुर, जो कि हमीरपुर जिले में बनता है, सुजानपुर से 10 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम में धोला सिद्ध में ब्यास नदी पर स्थित है। और इस योजना की कुल क्षमता कितनी है? 66 मेगावाट। तो इस क्वेश्चन का ए आंसर राइट है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल और बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। Thanks for watching. You can also follow us on Telegram and Facebook with this link. Keep watching our video. Thank you very much.